तो आज हम लोग 90 स्टेंडर में में प्रॉब्लम सेट नंबर 3.1 ट्राइंगल का थर्ड कोश्चन सौल करने वाल है यह यह तो कोश्चन नंबर थर्ड में जो दिया गया है न हमें एंगल्स की कुछ वैल्यू दी गई है वेरीबल्स की फॉर्म में ठीक है तो दा मीजर ऑफ आंगल ऑफ ट्राइंगल और स्ट लगी माने पास हैं इसको में निकालना कि नंबर में निकालना है इसे वेरीबल में नहीं तो चलिए पाइंड आठायंगल्स है हमें पता है guys in triangle we know that the sum of the interior angle is 180 तो यह statement यहां पर लिखना पड़ेगा इनर ट्राइंगल we know that sum of interior angle is 180 राइट तो क्या करेंगे सबको add करेंगे हम लोग एक्स प्लस oh yeah 20 is equal to 18 राइट विए यह ब्रेक्ट ओपन होगा ब्रैकेट ओपन होगा माइनस माइनस ही रहीगा ब्रैकेट ओपन होगा कि मैं तो यह जाएगा यह पर डेखो यह यह ऑख त्री एक्स हो जाएगा Minus minus कितना हो जाएगा? Minus 60 हो जाएगा? समझ रहे? तो ये side आएगा, क्या हो जाएगा? 3x equals to 180 plus 60 हो जाएगा 3x is equal to 180 plus 60 कितना हो जाएगा? 240 x equals to 240 divided by 3 x equals to कितना हो जाएगा? 3x is equal to 24 तो हमारा जो एक्स आएगा वो आएगा कुछ 80 डिग्री ठीक है एक्स हमारा कितना आजाएगा तो एक्स की वैलू अब फटा मट क्या करेंगे हम लोग एक करके ऐसे वैलू एंगल ऑफ ट्रैंगल जार एक्स है ना पहले हमने एक्स ही माला था उन्होंने ही ये वैनंहों हम क्या करेंगे तो पहला वाला पहला हमारा ये läuft आए एक्स टिकरी कोंसा पहला वाला वह जाएगा एक्स-पांटी-ग्री था मतलब 80 minus 40 degree था, इसका मतलब 60 degree था, यह पहला हो गया, दूसरा हो गया, x minus 40 degree, यानि कि 80 minus 40 degree, कितना है, 40 degree, तो पहला हो गया 80, दूसरा 60, यह 40, एड़ करके देख लो, 180 ही आने वाला है, ठीक है, चलेगा, इसी सी तरह आप math सीखने के लिए मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, ठीक है, और like करें, नए आया है, तो share भी करें अपने दोस्तों तक, ठीक है, और कुछ राउटे तो हमें comment भी जरूर करें,